Audio Jungle.
नमस्ते, मैं Dr. Anuja Kelkar, मैं साइकेट्रिस्ट हूँ, डी एडिक्शन स्पेशलिस्ट हूँ और साइ Kelkar Tulankar psychiatry nursing home में एज अ साइकेट्रिस्ट कई सालों से प्रैक्टिस कर रही हूँ। मानसिक स्वास्थ्य सबके लिए में आज हम Premenstrual Syndrome इसके बारे में बात करेंगे। अब प्रीमेंस्ट्रुअल यानी क्या? तो मेंसेस के पहले आने वाला प्रॉब्लम। मेंसेस जिसको काफ़ी महिलाएँ पीरियड्स बोलती है, महीना बोलती है या फिर माहवारी भी बोला जाता है, तो ये महीना आने के पहले कुछ स्त्रियों में मानसिक और शारीरिक बदलाव होते हैं और इन बदलावों की वजह से उन्हें तकलीफ होती है, इसलिए उसको Premenstrual Syndrome कहा जाता है। अब ये डिस्कस करने का कारण ये है कि काफ़ी मुझे केसेस, काफ़ी महिलाओं में ये प्रॉब्लम मिलता है। ऐसा माना जाता है कि 80% महिलाओं को ये प्रॉब्लम है। जनरली ये पीरियड शुरू होने के 1 से 2 हफ्ते पहले प्रॉब्लम शुरू होता है और जैसे ही पीरियड शुरू होते हैं तो ये प्रॉब्लम निकल जाता है। लेकिन ये जो 2 हफ्ते तकलीफ होती है ये काफ़ी महिलाओं में उनकी प्रोडक्टिविटी, उनका वर्क अफेक्ट करती है। इसका कारण पर्टिकुलर नहीं है। ऐसा बोला जाता है कि हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह से ये प्रॉब्लम हो सकता है और काफ़ी महिलाओं में साइकोलॉजिकल स्ट्रेस, उनके अराउंड साइकोलॉजिकल स्ट्रेस हो सकता है, जिसकी वजह, वजह से ये वो प्रॉब्लम फेस करती है। ये जो प्रॉब्लम है इसमें डायग्नोसिस यानी निदान करना थोड़ा कठिन है, क्योंकि ये जो प्रॉब्लम है ये लगातार हर महीने औरतों में मिलना चाहिए और उसका प्रेजेंटेशन यानी जो तकलीफें वो हमें बताती है उसका प्रेजेंटेशन जो है वो कंटिन्यूस सेम होना चाहिए, तभी उसका डायग्नोसिस पॉसिबल है और वो डिटेक्ट हो सकता है। जो लक्षण इसमें हमें दिखते हैं उसमें है सर दर्द, नींद ना आना, बेचैनी होना, उदासी लगना, इंटरेस्ट कम हो जाना, मूड चेंजेस काफ़ी महिलाओं में दिखते हैं, इरिटेशन दिखता है, हर बात में चिड़चिड़ करना या उनकी सहनशीलता यानी इंटॉलरेंस कम हो जाता है, जिसको हम इंटॉलरेंस ऐसा भी कहते हैं। तो ये ऐसी काफ़ी वेरिएशंस हमको स्त्रियों के मूड में, साइकोलॉजी में दिखते हैं। इसका जो ट्रीटमेंट है वो ऐसा पर्टिकुलर हम नहीं बोल सकते, लेकिन जैसे रेगुलर डाइट अगर फीमेल्स ले, उनकी नींद अगर छः से आठ घंटे प्रॉपर हो, या फिर वो रेगुलर एक्सरसाइज करें, खुद को टाइम दे, अपनी जो हॉबीज़ है, जो वो अपने लिए खुद लीजर टाइम है वो स्पेंड करे, खुद को खुश रखने के लिए जो वो कुछ कर सकती है जिससे उन्हें आनंद मिलता है वो चीज़ें करें। उसके साथ साथ काउंसलिंग सेशंस भी कुछ कुछ महिलाओं के लिए ज़रूरी है, जिससे उनका अगर स्ट्रेस है तो वो स्ट्रेस कम हो जाएगा और स्ट्रेस कम करने के लिए उनको मदद मिलेगी। कुछ महिलाओं में जैसे मैंने कहा कि प्रोडक्टिविटी कम हो जाती है, उनका मूड काफ़ी इरिटेबल रहता है, वो वर्क प्लेस में उसका अफेक्ट इफ़ेक्ट हमको दिखता है। तो इसके लिए अगर ये अपना खुद का इंडिविजुअल डिसीजन है, लेकिन अगर उन्हें लगे कि ये प्रॉब्लम हमारी लाइफ, हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ डिस्टर्ब कर रहा है, तो ज़रूर साइकेट्रिस्ट को मिले, उनसे उसकी प्रॉपर ट्रीटमेंट ले। इसके लिए एंटी डिप्रेसेंट्स काफ़ी लोगों को दिए जाते हैं अगर उन्हें प्रॉब्लम है तो, ताकि उनका मूड अच्छा रहे, इरिटेशन कम हो और जो उनकी सहनशीलता कम हो जाती है उसके लिए भी मदद हो। मेरे पास एक फीमेल आई थी, एक 21-22 साल की उसकी उम्र होगी। उसे ये लगातार प्रॉब्लम हो रहा था 4-5 साल से, लेकिन उसको समझ ही नहीं आ रहा था। काफ़ी डॉक्टर्स हो गए लेकिन वो अनडिटेक्टेड प्रॉब्लम जा रहा था। आखिर में उसे जब आ, किसी ने बताया कि आप साइकेट्रिस्ट के पास जाओ, तो वो मेरे पास आई और मुझे ऐसा पता चला कि उसके वर्क प्लेस में इतने प्रॉब्लम्स उसे हो रहे हैं और उसे हर छः महीने में या आठ महीने में नौकरी चेंज करनी पड़ रही है, क्योंकि उसके कंटिन्यूस क्लैशेस होते हैं, उसे प्रॉब्लम्स आती है, वो काम नहीं कर पाती है और उसे नौकरी छोड़नी पड़ती है। तो ऐसे हमें प्रॉब्लम्स काफ़ी महिलाओं में दिखते हैं और वो अनडिटेक्टेड जाते हैं। इसलिए इसके बारे में और हमें अधिक जानकारी चाहिए हो तो आप हमारे Kelkar Tulankar psychiatry nursing home के हॉस्पिटल नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा कांटेक्ट नंबर है nine five zero three three zero nine six one nine. ये वीडियो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक मानसिक स्वास्थ्य के लिए जो भी इंफॉर्मेशन हम देते हैं वो पहुंचाए। धन्यवाद।